हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आ, कल जमा दीपक chahar का कहर पंजाब की टीम के ऊपर वो नहीं उभर पाई और नुकसान हो गया उन्हें बहुत सारा, और इस आईपीएल में ये हार उनको बहुत चुभ सकती है। और पॉइंट्स टेबल में पंजाब आ चुके हैं शायद सबसे नीचे, सॉरी लास्ट सेकंड नंबर पर, और चेन्नई आ चुके हैं सेकंड टॉप पे। आठवें से सीधा दूसरे नंबर पर आ गई है। पंद्रह ओवर में जो जीत हासिल की है बहुत बड़ी थी वो। तो आखिरकार चेन्नई ने ऐसी क्या स्ट्रेटेजी अपनाई और क्या चूक कर गई पंजाब, क्या उन्हें चेंज करने की ज़रूरत थी, क्या वो अपनी स्ट्रेटेजी में कुछ चेंज कर सकते थे या नहीं, तो जानेंगे इस video में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पंजाब की पहले बल्लेबाजी आती है, उन्होंने नो चेंज, एक भी चेंज रखा। तो मेरे हिसाब से रवि बिश्नोई को खिलाना चाहिए था, चाहे मलान को खिलाना खिलाया, परंतु रवि बिश्नोई का ज़रूर अपनी टीम में रखना था उनको, परंतु उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने सेम इलेवन उतारी, कॉन्फिडेंस के साथ जीत हुई थी। और उसके बाद जो उनका वो था कि उन्होंने पहले बल्लेबाजी करा दी चेन्नई को, तो भाई सॉरी पंजाब ने पहले बल्लेबाजी करी और पंजाब काफ़ी जिसे बोलते हैं बैकफुट पर दिखी, और chahar की जो बॉलिंग स्ट्रेटजी थी जिसे बोलते हैं अटैकिंग, और मयंक अग्रवाल का जो आउट स्विंगर पे आउट किया बहुत ही ज़बरदस्त किया था वो। और पंजाब के जो टॉप ऑर्डर से शुरू के चार पांच बैट्समैन है वो कम से कम पचास के अंडर ही आउट हो गए, तो आप समझ सकते हो कि टीम कितना प्रेशर में। परंतु ऐसे टाइम पर भी शाहरुख खान ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, उन्होंने दिखाया कैसे खड़ा हो जाता है, और अनिल कुंबले सर का उन पर यकीन जायज़ है, और देखेंगे आगे मैचों में कैसे अपने आप को प्रूव करेंगे। परंतु चेन्नई की तरफ से यहाँ देखने वाली बात है कि बस सिर्फ और सिर्फ chahar चले, और chahar ने अपने दम पे आधी टीम लुढ़का दी वहाँ की, और एक रनआउट जडेजा का जो कि और एक शानदार कैच जिसने मैच पूरा का पूरा फीवर में ला दिया चेन्नई की। फिर बाद में बारी आती चेन्नई की बल्लेबाजी की। तो भाई बल्लेबाजी में किसके ऊपर दारमदार होता है कि स्टार्टिंग के जो दो बैट्समैन दस बारह ओवर में गेम खत्म कर देंगे, परंतु ऋतुराज गायकवाड़ ओवर डिफेंसिव हो गए, जिसके कारण सोलह बॉलों में पाँच रन बनाए उन्होंने, जिसका जिसकी वजह से उनको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। तो आगे जाके देखेंगे कि वो कैसे अपनी गेम के ऊपर फोकस करते हैं और कैसे अपना गेम को बढ़ाते हैं, या फिर उनकी जगह रॉबिन उथप्पा को लाने की जल्दबाजी हो रही है, क्या ये सही है गलत है, या आप मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। परंतु इस मैच की मैं आपको स्टोरी बता देता हूँ और स्टैट्स बताता हूँ। इसके मैच में सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए। पंजाब की तरफ से सबसे ज़्यादा रन थे वो थे आपके शाहरुख खान के छत्तीस बॉल में सैंतालीस रन, और उसके बाद जो बना जे रिचर्डसन ने बाईस बॉलों में पंद्रह, तो भाई बाकी तो खराब ही रहा। दीपक chahar ने चार ओवर में तेरह रन देकर चार विकेट निकाले और एक मेडन ओवर काफ़ी बेहतरीन। और उनके अलावा जडेजा ने अच्छी बॉलिंग करी चार ओवर में उन्नीस रन। और चेन्नई की तरफ से बात की जाए तो भाई मोइन अली के सबसे ज़्यादा रन थे, मोइन अली ने बनाए इसमें इकतीस बॉलों में छियालीस रन और सात चौके और एक छक्का। और उसके अलावा बात की तो फैफ डुप्लेसी तैंतीस में छत्तीस बनाए। बाकी मोहम्मद शमी ने अच्छी बॉलिंग की और अर्शदीप सिंह तो अच्छी बॉलिंग कराई रहे, परंतु मुरुगन अश्विन का मेरे को समझ नहीं आ रहा इनको क्यों खिलाया जा रहा है। एक विकेट लिया, तीन ओवर देके बत्तीस रन। तो यहाँ पर काफ़ी फोकस करने की जरूरत पंजाब को अपनी प्लेइंग इलेवन पे काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा और कॉन्फिडेंस की काफ़ी कमी है, बॉलिंग में इतनी दिक्कत नहीं लग रही है और उसमें कम से कम अश्विन की जगह रवि बिश्नोई जरूर नजर आते हैं। और बैटिंग में पूरन को क्या बाहर करना सही रहेगा या नहीं, आप बताइए। क्या मलान उनकी जगह खेल सकते हैं, क्या स्टेबिलिटी की ज़रूरत है। और चेन्नई की टीम सेकंड नंबर पे आ चुकी है और dhoni को बहुत बधाई, दो सौ नंबर दो सौवां उनका आईपीएल का मैच था ये, और शायद इस साल वो रिटायरमेंट भी ले लें आईपीएल की, परंतु मैं चाहता हूँ एक दो साल और खेलें। तो आई होप जो मैंने आपको बताया, और पंजाब की कमजोरी यही है कि उनकी बैटिंग में सारे के सारे पावर हिटर हैं, तो थोड़ा सा उनकी टीम को ऐसा चाहिए कि स्टेबल चाहिए, जो उनकी इनिंग को स्टेबल करे, एक एंकर रोल निभाए, वो निभा सकते हैं मलान या फिर के एल राहुल। तो उनको अपनी बैटिंग पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है और बॉलिंग में भी थोड़े बहुत ध्यान देना ही पड़ेगा उनको। तो आई होप जो मैंने बताया है आपने सुना होगा और आपको मेरा एनालाइज पसंद आएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।
और मेरे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और अमेजिंग कंटेंट के साथ।